फ्रेंड, वैसे तो गीजर अब बंद होने वाले हैं हमारे क्षेत्र में, क्योंकि यहाँ गर्मी हल्की हल्की स्टार्ट हो गई है, लेकिन फिर भी कुछ लोग हैं जो गीजर यूज करते हैं गर्मी में भी, मन की हल्का सा वो पानी गर्म रखते हैं और उसको यूज करते हैं। तो ये एक गीजर हमारे पास आया है और इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका जो प्रेशर है बहुत ही स्लो है और प्रेशर इतना स्लो है कि आप देखें बहुत ही टपका टपका पानी इसके अंदर आ रहा है। तो इसमें क्या कमी होती है, कितनी लागत आएगी, इसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे और इसको मैं साइड पर ही जाकर सही करूंगा। कस्टमर से हमारी बात हुई थी, उन्होंने बताया था पानी का जो प्रेशर है बहुत स्लो आ रहा है, गर्म हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन पानी का प्रेशर है जो बहुत स्लो हो रहा है, बाल्टी को भरने में उनको आधा घंटा लग जाता है। तो इस प्रॉब्लम को हम वहीं जाकर सही करेंगे और देखेंगे गीजर के अंदर क्या प्रॉब्लम है, क्या कमी हमें मिलती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक तुरंत पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
फ्रेंड्स, यहाँ पर हम गीजर देखने आए हैं तो गीजर में प्रॉब्लम ये आ रही है कि हमने यहाँ से नल खोल दिया इसका, और ऊपर से भी जो इसके एंगल कॉक है यहाँ से भी हमने इनको खोल दिया है। तो लेकिन यहाँ पर पानी इस तरीके से आ रहा है, बस हल्का हल्का सा पानी आ रहा है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो इसका क्या रीज़न है, कैसे इसका प्रेशर सही होगा, हम पूरा प्रोसेसिंग आपको बताएंगे।
वहाँ तो सही आ रहा होगा ना?
इसके अंदर क्या है कि बहुत ज़्यादा फ्लोराइड जम जाती है तो हमको ये खोलना होता है। तो हम क्या है कि इसके कनेक्शन के बारे में हम बात करेंगे, मैं कनेक्शन आपको समझा दूंगा। सिंपल से कनेक्शन होते हैं इसके, आप इजीली कर पाएंगे। आ, इसमें कनेक्शन में ज़्यादा कुछ नहीं होता है। इसमें क्या है कि एक बार जो ऑटोकट के थ्रू जाता है, एक डायरेक्ट जाता है रोड पर, बाकी रोड पे एक इंडिकेटर दोनों पिनों पे लगा हुआ था, एक न्यूट्रल फेस पे लगा हुआ था। इस तरीके से कनेक्शन इसका होता है। इसके सारे पेच हम खोल लेंगे, असेंबली वाले दो पेच अभी साइड में लगे हुए हैं, इनको भी हम खोल लेंगे। और जब ये पेच खुल जाएंगे उसके बाद इसकी असेंबली बाहर आ जाएगी। तो यहाँ पर आप देखें, मैं आपको दिखाऊंगा इसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी और कितना फ्लोराइड इसके अंदर जमा हुआ है, किस वजह से ये पानी बहुत कम आ रहा है और किस चीज़ से आप इसको बहुत ही इजी मतलब सही कर पाएंगे आठ से दस मिनट में। खोलने के बाद आठ से दस मिनट में आप इसको बिल्कुल रेडी कर पाएंगे। कहने का मतलब ये है कि जब आप इसको रिपेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका खोलने से लगाने तक आधा घंटा या एक घंटा भी नहीं लगेगा, इजीली आप इसको कर पाएंगे। क्योंकि मैंने दस मिनट का लगभग ये वीडियो बनाया है, तो मैंने थोड़ा काट काट के बनाया लगभग। आप जब इसको करेंगे तो बहुत ही इजीली ये सही हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसकी असेंबली खोली तो थोड़ा सा क्या ही रोड रोड को आप यहाँ देखें, इसमें बहुत ज़्यादा फ्लोराइड जमा हुआ है। इसके अलावा जो ये नली है आप इसमें देख सकते हैं, नली के अंदर बहुत ज़्यादा फ्लोराइड जम जाने से नली का प्रेशर स्लो हो जाता है। यही सेम गीजर में होता है, मतलब जो गैस गीजर होते हैं उसमें होता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, आप यहाँ देखें, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास क्या है कि हमने रोड को भी अलग कर लिया है। रोड को अलग हमने इसलिए किया है क्योंकि हम इसको एसिड से साफ़ करने वाले हैं, इसकी पाइपिंग को। और जब एसिड रोड पर ज़्यादा डलता तो क्या है कि रोड बहुत ज़्यादा डैमेज हो सकती थी, इसलिए हमने रोड पर एसिड डालना उचित नहीं समझा और रोड पर एसिड बहुत ही कम यूज करें। तो यहाँ पर आप देखें, हम हमारे पास थोड़ा सा एसिड है जो टॉयलेट क्लीनर होता है वो, तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा एसिड डालेंगे और धीरे धीरे करके हम इसको दोनों पाइपों में डालते रहेंगे। और जब यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, इसकी अंदर की फ्लोराइड जो सारी हट जाएगी। और कुछ देर तक आप इसको इसमें ऐसे ही डालते रहें, धीरे धीरे डालते रहें, तो इसकी अंदर की जो फ्लोराइड है सारी साफ़ हो जाएगी। और अगर आपके पास एसिड ज़्यादा है तो आप नीचे से इसकी पाइपिंग को इसके अंदर छोड़ सकते हैं, मतलब थोड़ा भर के और किसी पतले उसमें मतलब इसको छोड़ सकते हैं थोड़ी देर के लिए पाइपिंग को, ताकि इसकी अंदर की जो जंक है वो साफ़ हो जाए और इसकी फ्लोराइड सारी हट जाए। तो आप यहाँ देखें, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर साफ़ हमने कर लिया है, दोनों पाइपिंग साफ़ हो गई हैं। आप यहाँ देखें, इस तरीके से हमको ये लगाना है। अर्थिंग वाला जो निशान है यहाँ आएगा, जहाँ पर एक पेच लगा हुआ है लंबा, और फिर इसमें एक वाशर लग के और जितने भी पेच हैं इस तरीके से कस देंगे। वाशर सब पे लगाने हैं और सबको अच्छे से टाइट करना है, लूज नहीं छोड़ना है। हमने क्या है कि इसकी रोड अभी नहीं लगाई है, रोड हम इसकी बाद में लगाएंगे। तो बाद में लगाने का एक कारण ये भी है कि मैं आपको बताऊंगा, अगर आप किसी गीज़र को खोलते हैं साइड पर ही और उसमें रोड चेंज करते हैं तो इस तरीके से चेंज कर पाएंगे, लगा पाएंगे। तो यहाँ पर ये पुरानी इसकी रोड है, हमने इसको चेक किया तो इसमें अर्थिंग वगैरह नहीं है कुछ भी। तो इसको हमने साफ़ करके और वापस लगाना है। तो यहाँ पर आप देखें, इस तरीके से आप इसको लगा पाएंगे। अगर ये प्रॉब्लम कर रही है तो इसको थोड़ा सा राउंड करके हम घुमा देंगे, क्योंकि इसमें क्या है कि थोड़ी राउंड में घूमी हुई रोड है, लेकिन जो हम अलग से रोड चेंज करते हैं वो क्या है कि सीधी रोड आती है, तो उसको लगाने में आपको दिक्कत ही नहीं आएगी। लेकिन आप इस तरह की रोड लगाते हैं तो ये आपको एडजस्ट करनी पड़ेगी घुमाकर। तो इस तरीके से हम इसको लगा देंगे। लगाने के बाद आप यहाँ देखें, इस तरीके से हम इसको प्रेस करेंगे और फिर इसके नट हम यहाँ पर लगा देंगे। इस तरीके से दबाएं, यहाँ पर आप देखें ये लग चुकी है और इस पर भी हम वाशर लगा के इसकी डिबरी से टाइट कर देंगे। फ्रेंड्स, इसमें टाइट इतना करना है आपको, ये फुल टाइट करना है। अगर लूज छोड़ेंगे तो पानी लीकेज होगा, लीकेज पानी होने की वजह से गीज़र आपका ख़राब हो सकता है, करंट भी आ सकता है। तो आप यहाँ देखें, इस पर तीन पेच हैं, इनको हम अच्छे से टाइट कर लेंगे और नीचे वाले पेचों को भी अच्छे से टाइट कर लेंगे। और फिर मैं आपको इसके कनेक्शन समझा दूंगा डिटेल से। बहुत सिंपल से कनेक्शन है, आप थोड़ा सा ध्यान देंगे। कनेक्शन इस तरीके से होते हैं इसके।
एक तार जो होता है इसका फेस का जो मेन लाइट से हमारा आता है वो क्या है कि एक ऑटो कट में जाता है और एक ऑटो कट से दूसरे ऑटो कट में एक टुकड़ा लगा हुआ होता है, फिर उस टुकड़े में से एक टुकड़ा और लगेगा जो रोड पर जाएगा। मतलब ये तो फेस चला गया रोड के ऊपर, फिर न्यूट्रल जो होता है न्यूट्रल डायरेक्ट रोड पर चला जाता है। ये तो इसका मेन कनेक्शन है। अब इंडिकेटर की बारी आती है, तो इंडिकेटर हम कैसे कनेक्शन करेंगे इंडिकेटर के? तो यहाँ पर आप पर आपके पास दो इंडिकेटर होते हैं, एक होता है मेन का, एक होता है कट ऑफ का। तो कट ऑफ वाला इंडिकेटर है, हम रोड के दोनों पॉइंटों पर उसको लगा देंगे और मेन को हम न्यूट्रल और फेस में डायरेक्ट जो बाहर से हमारे आ रहे हैं उन पे लगा देंगे, तो वो मेन का हो जाएगा और कट ऑफ वाला जो रोड पे दोनों पॉइंट है दोनों पे लग जाएगा। जैसे ही कट ऑफ होगा तो रोड के अंदर करंट ख़त्म हो जाता है, उस कंडीशन में वो कट ऑफ वाला इंडिकेटर ऑफ हो जाता है। तो इस तरीके से इसका कनेक्शन होता है, बहुत ही सिंपल है। इससे पहले मैंने भी और भी वीडियो बनाई थी जिस पे मैंने बारीक से मतलब आपको डायग्राम से इसका कनेक्शन बताया था। आप चैनल पर ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर हमने इसको फिट कर दिया है और कनेक्शन भी कर दिए हैं। और कनेक्शन करने के बाद फ्रेंड्स मैं क्या करूँगा, इसका ढक्कन लगाऊंगा और इसको आधा ढक्कन लगाकर ही हम क्या करेंगे, पहले इसको टांगेंगे, चेक करेंगे कोई लीकेज वगैरह तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है हम पूरा फिक्स कर देते हैं, हल्की माइनर सी कोई लीकेज होती है तो उस टाइम तो हम चले जाते हैं, बाद में पता चलता है कि कस्टमर का कॉल आता है कि हल उसमें से पानी टपक रहा है या ये प्रॉब्लम आ रही है। तो हम क्या करेंगे, इसको पूरा आपको मतलब खोल कर ही टाँकेंगे, पानी निकल आएगा बाहर और फिर चेक करेंगे कोई लीकेज वगैरह तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि लीकेज हो जाती है तो वो दिक्कत नहीं होनी चाहिए लीकेज वो की। तो हम यहाँ इसके कनेक्शन कर दिए हैं और इसका आधा जो ढक्कन है उसको लगाएंगे एक साइड के को, ताकि हम देख सकते हैं कोई लीकेज वगैरह ना रहे। तो आप यहाँ देखें इस तरीके से हमने आधा इसका ढक्कन लगा दिया है और आधे ढक्कन को हम इसके ऊपर ही जाकर लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने इसकी पाइपिंग भी लगा दी है, आप यहाँ देख सकते हैं पाइपिंग भी हमने कस दी है। अब हम क्या करेंगे, इसके नल को खोल देंगे और ऊपर से एंगल कॉक भी खोल देंगे ताकि हमें पता चल सके इसके अंदर जो पानी है भर जाएगा और थोड़ी देर के बाद ये पानी इसका निकल आएगा। तो अब यहाँ देखें ये एयर ले रहा है, यानी कि मतलब खाली जो टैंक है वो भर रहा है। जब ये थोड़ी देर में भर जाएगा तो आप यहाँ देखें इसमें पानी आ जाएगा। और पहले जो आपने देखा फर्स्ट में, उसमें टपके से पानी आ रहा था, बस बिल्कुल पानी इसमें स्लो था। और अब आप यहाँ पर देखेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कितनी तेज़ से पानी इसमें आ गया है। तो इस तरीके से इसकी पूरी प्रॉब्लम को हम सोल्व कर सकते हैं।
ऊपर से भी मैं आपको दिखा देता हूँ, कोई लीकेज वगैरह नहीं है। लीकेज अगर होगी तो आपको हो सकता है गीज़र दोबारा खोलना पड़े, तो ये आप विशेष ख्याल रखें, कोई लूजिंग ना छोड़ें और लीकेज हो तो उसको बिल्कुल बंद करें। तो आप यहाँ देखें, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर कोई भी लीकेज नहीं है, कोई पानी वगैरह कुछ नहीं टपक रहा है। तो अब हम इसका ढक्कन लगाएंगे और इसको ऑन करके देखेंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं, हम इसका प्लग लगाएंगे और स्विच ऑन करेंगे। तो आप यहाँ देखें, जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे तो इसके इंडिकेटर जल जाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं दोनों इंडिकेटर इसके आ गए हैं, इसका मतलब पानी गर्म हो रहा है। तो इस तरीके से हम गीज़र को सही कर सकते हैं, गीज़र हमारा ओके हो जाएगा। इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम आपको आती है तो आप हमें कमेंट करें। इसी तरह की नॉलेज वाली वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलेंगे फिर आपको नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा, मैंने आपको बताया कि किस तरीके से हम गीजर को, इसकी असेंबली को साफ कर सकते हैं एसिड से। मात्र बीस रुपए की लागत आपकी लगती है, इससे ज़्यादा खर्चा आपका नहीं आता है। लगभग आधा घंटा आपका लगेगा खोलने से करने में। बहुत ही इजीली आप इसको सही कर पाएंगे। मैंने एक एक चीज़ बारीकी से बता दी है, फिर भी आपको कुछ समझ में नहीं आया हो तो कमेंट करें, हम उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।